Good morning dear students. Today we will do apostrophe in our grammar portion. आज हम ग्रामर पोर्शन में apostrophe के बारे में पढ़ेंगे। रीड these sentence. इस सेंटेंस को पढ़िए। Atul, Manish and Seema are in Ravi's house. Atul, Manish और सीमा रवि के घर में हैं। इन this sentence, इस सेंटेंस में Ravi's house tells that the house belongs to Ravi. इस सेंटेंस में रवि's हाउस बताता है कि जो घर है, जो हाउस है, वह किसका है? रवि का है। रवि's हाउस मीन्स रवि का घर। We use an apostrophe to show belonging. हम ये जो साइन है apostrophe का, इस साइन का, इस सिंबल का हम यूज करते हैं क्या बताने के लिए कि कोई भी चीज वह किसकी है। यहाँ पर हमें रवि का घर बताना था तो हमने रवि के साथ में इस सिंबल का मीन्स apostrophe का यूज किया और फिर एस हमने लगा दिया। अब रवि और एस लगाए तो क्या हो गया? रवि's हाउस, रवि का घर। लुक एट दी पिक्चर्स, आपको इन पिक्चर्स की देखना है एंड आंसर द क्वेश्चंस, और फिर इन क्वेश्चंस के आपको आंसर लिखना है। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर एक क्वेश्चन का आंसर लिखा हुआ है। क्वेश्चन है whose horse is this. Whose means किसका, हॉर्स घोड़ा, these means यह, तो यह हॉर्स किसका है। कौन से हॉर्स के बारे में बात हो रही है यहाँ पर? इस पिक्चर में जो हॉर्स हमें दिख रहा है इस हॉर्स के बारे में कि यह हॉर्स किसका है। यह हॉर्स जिसका भी है उसका नेम इसके पिक्चर के नीचे लिखा हुआ है। यहाँ लिखा हुआ है राजा। It means यह हॉर्स राजा का है। तो इसका आंसर कैसे बनेगा? It is Raja's horse. Raja's horse means राजा का घोड़ा। It is Raja's horse, यह राजा का घोड़ा है।
Now the second question is whose ball is this? Whose means किसका या किसकी बॉल यह है। यह बॉल किसकी है? तो हमें इस पिक्चर में देखना होगा कि यह बॉल किसकी है। पिक्चर के नीचे नेम दिया हुआ है रीना। It means कि यह बॉल रीना की है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? It is Reena's ball. तो हमारा आंसर इस तरह से होगा, it is Reena's ball. यह रीना की बॉल है। Second question, whose bicycle is this? यह साइकिल किसकी है? Answer is Tina. यह साइकिल टीना की है। तो इसे कैसे लिखेंगे? It is Tina's cycle. हमें सिर्फ केवल नेम के पीछे Apostrophe लगाना है और एस लगा देना है, तो क्या हो जाएगा? टीना साइकिल। तो आंसर इस तरह से लिखेंगे, it is Tina's bicycle. यह टीना की बाइसाइकिल है। अब जो बचे हुए दो क्वेश्चन हैं इनके आंसर आपके लिए होमवर्क में है, आपको इनका आंसर लिखना है। हुज मंकी is this? यह मंकी किसका है? आपको इसका नेम यहाँ पर लिखना है। सिर्फ नेम लिखकर नहीं छोड़ना है, पूरा आंसर कंप्लीट करना है। हुज कार्ट is this? यह कार्ट, यह थैला किसका है? जीतू। तो जीतू का पूरा आंसर आपको यहाँ लिखना है। Now we will do learn new words. अब हम लर्न न्यू वर्ड्स करेंगे। Look and read. Look means देखो और पढ़ो। तो आपको इन पिक्चर्स को देखना है और इनके नीचे लिखे हुए जो भी चीज़ है उसे आपको पढ़ना है। यहाँ पर हमें एक गर्ल दिखाई दे रही है, एक लड़की दिखाई दे रही है। नीचे लिखा हुआ है वन चाइल्ड। चाइल्ड मीन्स होता है बच्चा, एक बच्चा। One two three, three children, तीन बच्चे, एक बच्चा, तीन बच्चे। जब भी हम प्लूरल फॉर्म लिखते हैं तो हम उस वर्ड के पीछे एस लगा देते हैं, जैसे कि बुक। तो जब बुक के पीछे एस लगाते हैं तो बुक्स, बहुत सारी बुक्स हो जाती हैं। लेकिन कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनमें एस नहीं लगता है उन्हें प्लूरल बनाने के लिए। कुछ वर्ड्स को प्लूरल बनाने के लिए एस हम नहीं लगा सकते, हमें इसके लिए स्पेलिंग ही चेंज करनी होती है। कुछ नए वर्ड्स होते हैं इनके लिए, जैसे अगर एक बच्चा होता है तो हम बोलते हैं चाइल्ड, अगर एक से ज़्यादा होते हैं तो चिल्ड्रन बोला जाता है।
Some words change when they become more than one. कुछ वर्ड्स चेंज हो जाते हैं जब वह एक से ज़्यादा होते हैं। ठीक है, कुछ वर्ड्स तो ऐसे होते हैं, मैक्सिमम वर्ड्स ऐसे ही होते हैं जिनमें एस लगाने से प्लूरल फॉर्म बन जाएगा, लेकिन कुछ वर्ड्स को हमें चेंज करना पड़ता है, जैसे चाइल्ड का हो जाता है children. Match the one with its more than one. आपको इस सिंगुलर फॉर्म वाले को प्लूरल फॉर्म के साथ मैच करना है। सिंगुलर फॉर्म से मेरा मीनिंग है कि ये जो नेम यहाँ पे लिखी हुई, जो चीज़ें लिखी हुई है, ये जब एक चीज़ होती है तब बोली जाती है, और जब एक से ज़्यादा हो जाती है तब इनमें से कुछ बोला जाता है। तो आपको सही को सही से मैच करना है। यहाँ पर है फूट, तो फूट मीन्स पाँव। तो जब एक पाँव के बारे में बात होगी तब फूट, और जब दोनों के बारे में बात होगी तो feet. Woman, man, feet, mice, teeth. तो जब एक पाँव है तो फूट, जब दोनों पाँव हो जाएंगे तो फीट। Now tooth means एक दांत, अगर सारे ही दांतों के या फिर एक से ज़्यादा दांतों के बारे में बात करेंगे तो टीथ। माउस मीन्स एक चूहा, अगर एक से ज़्यादा हो जाते हैं तो माइस। वुमन, अगर एक ही औरत है तो वुमन, और एक से ज़्यादा है तो women. Man, M A N man, जब एक आदमी हो तो मैन, और जब एक से ज़्यादा हो जाए तो एम ई एन मैन। यहाँ पर सिर्फ केवल ए और ई का डिफरेंस है, बाकी दोनों को मैन ही कहा जाता है। You have to write this match in your copy. आपको यह मैच आपकी कॉपी में लिखनी है। Match the names with the correct sets of words given below. आपको इन वर्ड्स को या नीचे जो सेट दिए हुए हैं इनके साथ मैच करना है। Hint, use words given in the box. यहाँ बॉक्स में जो वर्ड्स दिए रखे हैं आपको, इन वर्ड्स का आपको यूज़ करना है। यहाँ पर हमें फर्स्ट के अंदर दिख रहा है doll, teddy bear, ball, doll house. ठीक है, तो doll, teddy bear, ball, doll house, ये सारी क्या चीज़ें हैं? ये सारे खिलौने हैं, टॉयज हैं। तो यहाँ पर हमें इस ऊपर वाले बॉक्स के अंदर हमें टॉयज ढूंढने होंगे। Animals, vehicles, furniture, fruits, toys. तो हम क्या करेंगे, इस बॉक्स को टॉयज के साथ में मैच करेंगे।
इसे हमने मैच कर दिया है। अब हम नेक्स्ट बॉक्स को देखेंगे। लॉयन, कैमल, जिराफ, ज़ेबरा, ये सभी क्या चीज़ें हैं? तो ये जो भी चीज़ें, अगर ये फ्रूट्स हैं, फर्नीचर हैं, व्हीकल्स हैं, एनिमल्स हैं, जो भी हैं, आपको इस बॉक्स को उसके साथ में यहाँ पर मैच करना है। इसी तरह से apple, grapes, pineapple, banana, car, scooter, bus, truck, ये चीज़ें क्या हैं? टेबल, चेयर, डेस्क, बेड। आपको इन सभी बॉक्स को ऊपर वाले बॉक्स में जो वर्ड्स लिखे हुए हैं उनके साथ मैच करना है। एक मैंने आपको करके दिखा दिया है, बाकी के जो सारे बॉक्स हैं वो आपका होमवर्क है।